ये वाला च्यवनप्राश खाएंगे तो जवान हो जाएंगे, वो वाली ड्रिंक पिएंगे तो पहलवान बन जाएंगे। किसी प्रोडक्ट को बेचने के लिए विज्ञापनों में ऐसी लाइनें बोलने से पहले अब सेलिब्रिटीज को सौ बार सोचना पड़ेगा, क्योंकि नए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में भ्रामक विज्ञापन को लेकर बेहद कड़े प्रावधान किए गए हैं। इस नए कानून में क्या खास प्रावधान किए गए हैं, जानते हैं हमारे सहयोगी अनुराग शाह से। अनुराग, कंज्यूमर का हक और कैसे स्ट्रांग हुआ है?
देखिए, जो नया कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है वो संसद के दोनों सदनों से पास हो गया, उसके बाद राष्ट्रपति से भी मंजूरी मिल गई है। तो इसमें जो है कंज्यूमर को काफ़ी ज़्यादा अधिकार दिए गए हैं। अगर भ्रामक विज्ञापन कोई कंपनी करती है जिस जिस अपनी सर्विसेज से जुड़े या फिर प्रोडक्ट से जुड़ा, तो उस पर 50 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। इसके अलावा पाँच साल की सज़ा भी हो सकती है। इसके अलावा जो विज्ञापनों को जो एंडोर्समेंट कर रहा है उनको ऊपर भी कार्रवाई की जा सकती है, उनके ऊपर भी दस लाख रुपए से लेकर पचास लाख तक का जुर्माना लगाया जा सकता है और तीन साल तक उन्हें प्रतिबंध किए प्रतिबंधित किया जा सकता है और किसी भी तरह के एंडोर्समेंट करने का। इसके अलावा जो अनफेयर कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, कई बार जो कस्टमर से हैं कॉन्ट्रैक्ट साइन करा दिया जाता है जिसमें कुछ कंडीशन ऐसी होती है जिसको वो कंपनी है कोर्ट में चैलेंज कर देती है, लेकिन नए एक्ट के मुताबिक अगर वो जो कंडीशन है पूरी तरह से अनरियलिस्टिक है तो इसका फायदा जो है कस्टमर को मिलेगा और कंपनी को पेनल्टी देनी होगी। इसके अलावा कंज्यूमर एक्ट के अंदर एक और नई चीज डाली गई है, मेडिएशन को डाला गया, यानी मध्यस्थता के जरिए भी मामले को सुलझाया जा सकता है। अभी तक ये होता था कि कंज्यूमर फोरम में एक बार मामला चला जाता था तो जो निर्णय होता था उसे ही मानना पड़ता था, लेकिन अगर किसी स्टेज पे अगर दोनों जो पार्टी है वो मध्यस्थता को अपनाना चाहती है तो मध्यस्थता पैनल होगा जो पूरी तरह से कंज्यूमर फोरम से जुड़ा हुआ होगा, उसके जरिए मध्यस्थता के जरिए भी मामले को सुलझाया जा सकता है। इसके अलावा जो जुडिक्शन होता था, तो यानी कभी भी जो आपको कंप्लेन करनी होती थी तो उस कंपनी या फिर जो सर्विस प्रोवाइडर की जो क्षेत्राधिकार होता था, जो लीगल जुडिक्शन होता था, वहां पर जाके आपको करनी होती थी। लेकिन नए एक्ट के बाद आप अपने घर के जुडिक्शन में या फिर अपने ऑफिस के जुडिक्शन में वहां से भी कंप्लेन कर सकते हैं। इससे फायदा ये होगा कि कंप्लेन करने में ग्राहक को आसानी होगी और जो पूरा प्रोसेस है वो काफी सिंप्लीफाइड हो जाएगा। तो ये कुछ जो चीजें हैं नए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में डाली गई है जो कंज्यूमर को ज्यादा अधिकार देगी, जो अपने उनके अधिकार है प्रोडक्ट या सर्विसेज से जुड़े वो उसे मजबूत बनाएगी।
शुक्रिया अनुराग इस पूरी खबर पर और डिटेल देने के लिए आपका। HINDUSTAN UNILIVER ने साबुन के दामों में भारी कटौती का ऐलान किया है। कंपनी ने लक्स साबुन का दाम अट्ठाईस रुपए से घटाकर बीस रुपए कर दिया है, जबकि LIFEBOY अठारह रुपए की जगह अब तेरह रुपए में मिलेगा। इसी के साथ डव साबुन का दाम कंपनी ने पैंसठ रुपए से घटाकर पचास रुपए कर दिया है। साबुन की नई कीमतें आज से लागू हो चुकी हैं। टैक्स में कटौती के बाद कंपनी ने कंज्यूमर्स को यह फायदा दिया है।